हे जंकीज, कैसे हो आप सब? स्वागत है आपका हमारी एक और कमाल की वीडियो में। और आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं अभी रिलीज हुई सबसे famous series Redmi Note series. जी हां, इंडिया में Redmi Note 10 series launch हो चुकी है। इसकी लीक्स मैंने आपको पहले ही बता रखी थी, हालांकि उसमें से 99% चीजें बिल्कुल सही निकली हैं, 1% चीज गलत निकली है। लेकिन आज की वीडियो में जबकि वो लॉन्च हो चुका है, उसकी प्राइस हमारे सामने है, वो फोन कैसा है, ये सब कुछ हमको पता चल गया है। तो आज मैं आपको अपना ओपिनियन देने वाला हूं कि मुझे क्या लगता है इस फोन में क्या अच्छा है, क्या खराब है, ये फोन किसके लिए है और आपको इनमें से कौन सा फ़ोन लेना चाहिए। और लास्ट में मैं कुछ और भी चीज़ डिस्कस करूंगा जो आप मेरे फेवरेट, जो मतलब मुझे रोज़ देखते हैं, उन लोगों से बात करने के लिए। तो चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर अगर मैं सबसे पहले बात करूं कि ये फोन इतना ज्यादा हाइप में क्यों आया, तो उसका सबसे बड़ा रीजन है इसका super AMOLED screen with 120 hertz refresh rate, वो भी अंडर 20 के। तो ये मतलब आज से 3-4 महीने पहले अगर कोई कहता कि 20,000 के अंदर आपको एक 120 हर्ट्ज का डिस्प्ले देखने को मिलेगा, तो यार मतलब बिलीव करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता। लेकिन फाइनली रेडमी ने अपना जो आईपीएस का वो था उसको उससे पीछा छोड़ा। हो सकता है उनका जो आईपीएस का स्टॉक था ना, आईपीएस डिस्प्ले का, वो खत्म हो गया हो, तो इस वजह से फाइनली वो लोग सुपर एमोलेड पर आ गए और सरप्राइज कर दिया अपने 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ। यहाँ पर ये चीज मुझे बहुत ज्यादा अच्छी लगी रेडमी की कि उन्होंने एक फोन को हाइप करा अपनी फीचर को देकर, ना कि यूट्यूबर्स को पैसा देकर, ना कि कोई कंट्रोवर्सी करके, ना ही किसी को पोक करके या फिर कुछ उल्टा सीधा करके, ना ही कोई अजीब सा एडवर्टीजमेंट चलाकर, जैसा कि आपने अभी वन प्लस का देखा था। तो यहाँ पर अपने फीचर को डालते हुए उसके बाद इतनी ज्यादा हाइप क्रिएट करना, ये मुझे रेडमी की बहुत ही अच्छी बात लगी इस बार के लिए। तो इस चीज के लिए रेडमी को एक बहुत बड़ा लाइक। लेकिन क्योंकि आप हमारी वीडियो देख रहे हो और हम मतलब <laughs> कुछ ना कुछ तो बुराई निकालनी पड़ेगी ना, देखो पूरा मतलब इन डेप्थ तक उसको निचोड़ के देखेंगे कि इसमें अच्छी बात तो देखो बहुत सारी है, लेकिन इसमें क्या-क्या प्रॉब्लम्स हैं, उनकी वजह क्या है, इसके बारे में थोड़ा सा बात करते हैं। तो बेसिकली जैसा कि मैंने पहले भी लीक्स में बताया था कि यहाँ पर आपको तीन फोन देखने को मिले, Redmi Note 10, Note 10 Pro, Note 10 Pro Max। हालांकि ये दो फोन ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सेम है, तो आप इसको बस दो तरीके से कैटेगराइज कर सकते हो अगर आप बहुत बड़े कैमरा एंथुसियास्ट नहीं हो तो। एक नोट 10 रेगुलर और एक प्रो और Pro Max, ये दोनों बस दो ही कैटेगरी हैं। यहाँ पर तीनों ही मॉडल्स में आपको सुपर एमोलेड की डिस्प्ले मिलती है। नोट 10 में आपको 60 हर्ट्ज का मिलता है, बाकी प्रो और Pro Max में आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है। यहाँ पर दोनों ही फोन्स के अंदर एक में पांच हजार एम एच की, एक में 5020 और 5020 ये बैटरीज आपको देखने को मिलती हैं। साथ ही साथ 33 वॉट का फास्ट चार्जर देखने को मिलता है तीनों में ही। यहाँ पर अगर मैं अंतर की बात करूं तो वो आता है Redmi Note 10 जो रेगुलर वाला है, वो आपका आता है 678 के साथ प्रोसेसर स्नैपड्रैगन के, और यहाँ पर जो आपका Pro और Pro Max है वो आता है आपका 732G के साथ। हालांकि जो पहले लीक्स आई थी उसमें लग रहा था कि जो Note 10 Pro Max होगा उसमें आपको 750 प्रोसेसर देखने को मिलेगा स्नैपड्रैगन का, लेकिन यहाँ पर Pro और Pro Max इन दोनों में प्रोसेसर बिल्कुल सेम है। अंतर क्या है?
अंतर आपको देखने को मिलेगा सिर्फ और सिर्फ कैमरास के अंदर। इनकी दोनों की प्रो और Pro Max display same, battery same, charging same, processor same. यहाँ पर रेगुलर वाले में आपको 48 का मेन, 5 का आपका वाइड, अल्ट्रा वाइड, उसके बाद 2 का डेप्थ और 2 का मैक्रो। और वहीं पर जो आपका Note 10 Pro है उसमें आपको 64 मेगापिक्सल का मेन सेंसर देखने को मिलता है, बाकी मत मतलब नाम मतलब ऐसे ही है वो। और यहाँ पर आपको देखने को मिलता है Pro Max में 108 मेगापिक्सल का सैमसंग का सेंसर। लेकिन अब इन तीनों ही प्रोसेसर्स की प्रॉब्लम क्या है कि ये सिर्फ 4G को ही सपोर्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पर बहुत सारे लोगों के दिमाग शायद हिले होंगे जब इनिशियली उनको सबसे पहली बार पता चला होगा कि 2021 में एक 4G phone, मतलब ये तो अन्याय हो गया दुनिया के साथ। तो मैं आपको बता दूं, अभी मार्च के अंदर जो स्पेक्ट्रम है 5G के उसकी नीलामी होने वाली थी, लेकिन अभी तक कोई भी डेट्स नहीं आई हैं, कोई भी र्यूमर्स तक निकल के नहीं आ रहे। तो अभी पता ही नहीं है कि मार्च में हो भी पाएगा कि नहीं हो पाएगा ऑक्शन। ऑक्शन नहीं होगा, कंपनीज को बैंड्स नहीं मिलेंगे, कंपनी को बैंड्स नहीं मिलेंगे, वो अभी आगे काम बढ़ा नहीं पाएंगे, अभी आगे काम बढ़ा नहीं पाएंगे, उसकी अच्छे से टेस्टिंग नहीं हो पाएगी, टेस्टिंग नहीं हो पाएगी तो वो लॉन्च भी नहीं हो पाएगा। इसी वजह से 5G को लेकर आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। 4G is more than enough, बहुत अच्छा उस पर भी काम चल रहा है, दिन भर दिन थोड़ी बहुत जो भी इंप्रूवमेंट हो रही है हो तो रही है। तो अभी 5G एक डील ब्रेकर आपके लिए बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। मैं आपको लिख के दे रहा हूं, अभी 2 साल तक आपको इन जनरल 5G देखने को नहीं मिलेगा। कहीं कहीं प्लेसेस में मिल जाएगा, कहीं आ रहा है जा रहा है, ऐसा करके आपको देखने को मिल जाएगा। लेकिन जो ओवरऑल अभी 4G का स्टेट है ना जैसा वैसा आपको 2 साल तक तो बिल्कुल भी नहीं देखने को मिलेगा 5G। तो इसी वजह से अगर आप इस फोन को इस वजह से ड्रॉप कर रहे हो कि इसमें 5G नहीं है, तो ये बहुत ही बेवकूफी भरा फैसला है आपका। दूसरी दिक्कत की बात करें तो यहाँ पर ये तीनों फोन्स के जो डिजाइन है वो मेरे ख्याल से यार प्रो और Pro Max के थोड़े से चेंज होने चाहिए थे। क्यों? देखो, जो रेगुलर Note 10 लेगा उसके लिए तो अच्छी बात है, क्योंकि सामने वाला कोई भी बंदा, एक इंप्रेशन वाली बात होती है। देखो इंडिया में लोग जजमेंटल होते हैं, आप मानो या मत मानो, लोग सामने वाले के फ़ोन, सामने वाले के कपड़े, सामने वाले के बाल, उसके स्किन कलर, इन सबको देख के जज करते हैं लोग। तो यहाँ पर अगर आपके पास Redmi Note 10 है तो उस बंदे के लिए तो ठीक बात है, क्योंकि अगर सामने वाला Pro या Pro Max समझ लेता है कोई दिक्कत की बात नहीं है, अच्छी बात है उसके लिए। लेकिन यहाँ पर जो Note 10 Pro या Pro Max लेंगे, स्पेशली जो हायर वेरिएंट वाला लेंगे, वो भी एक तरह से थोड़ा सा डाउनग्रेडेड रहेंगे, क्योंकि सामने वाला समझ सकता है कि इसके पास रेगुलर जो Note 10 है वो है। तो ये एक बहुत ही छोटा सा और बहुत ही तुच्छ सा एक पॉइंट है, लेकिन फिर भी मैंने सोचा मन में है तो बता देना चाहिए यार, क्या ही छुपाना। यहाँ पर दूसरा जो दिक्कत की बात है वो वही इन दोनों फोन्स में ही, प्रो और Pro Max, ये ऑलमोस्ट दोनों बिल्कुल ही सेम फोन है। दो हजार रुपए एक्स्ट्रा देना सिर्फ और सिर्फ कैमरा के लिए मेरे हिसाब से कोई भी समझदारी की बात नहीं है। रही बात आपका जो चौंसठ मेगापिक्सल का सेंसर है वो भी कोई बेकार सेंसर नहीं है। दोनों ही सेंसर्स यहाँ पर आपको काफी डिटेल फोटो निकाल कर देंगे और बिलीव मी इस प्राइस रेंज में 108 मेगापिक्सल को इतना ज्यादा ऑप्टिमाइज नहीं करेगा Redmi, जहां तक मुझे ऐसा लग रहा है, क्योंकि भाई कैसे ही कर देगा, आप खुद <laughs> सोच रहे हो। 120 हर्ट्ज की डिस्प्ले भी दे दी, सुपर एमोलेड वो भी दे दिया, उसके बाद 108 मेगापिक्सल का सेंसर भी दे दिया, तो उसको ऑप्टिमाइज करना मेरे हिसाब से चौंसठ और 108 में इतना अंतर नहीं रहेगा जितना आपको नंबर में देखने को मिल रहा है। मे बी कुछ जगहों पर आपने 10 फोटोज ली, 10 में से 8 फोटोज में आपको कोई अंतर नहीं मिलेगा, 2 फोटोज होंगी जहां पर आपको थोड़ा बहुत अंतर देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पर अगर मैं बात करूं वो जो दो अंतर है ना, वो भी आपको तभी देखने को मिलेगा जब दोनों फोन्स आपके सामने हो। अगर दोनों फोन आपके सामने नहीं होंगे तो मेरे हिसाब से, ऐसा मेरा ओपिनियन है कि ये दोनों फोन्स में आपको कैमरा में कोई भी अंतर देखने को नहीं मिलेगा अगर आप अलग अलग देखो तो। तीसरे यहाँ पर दिक्कत की बात करें, इसमें आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल रही है। हालांकि ये जो दिक्कत है उसको मैं दिक्कत नहीं कहूँगा, क्योंकि भाई अगर हर चीज़ ही करके देंगे तो ये प्राइस पॉइंट पॉसिबल नहीं हो पाता। तो यहाँ पर इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट दिया जा सकता था क्योंकि सुपर एमोलेड डिस्प्ले है, लेकिन यहाँ पर कॉस्ट को बचाया गया और आपको साइड माउंट फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है। अब यहाँ पर कई लोगों के लिए ये चीज़ अच्छी भी हो सकती है, कई लोगों के लिए खराब भी हो सकती है। अगर मुझसे आप पर्सनली पूछे तो मुझे कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। अगर इन डिस्प्ले होता तो भी कोई दिक्कत नहीं थी, साइड में है तो भी मुझे कोई दिक्कत नहीं होगी। बाकी आप क्या सोचते हो वो नीचे कॉमेंट करके बताओ कि आप क्या प्रीफर करते थे, कि इसमें एक हजार या डेढ़ हजार दो हजार रुपए बढ़ जाते और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट रहता तो ज्यादा अच्छा था, या फिर अभी जो प्राइस है और अभी जो साइड में फिंगरप्रिंट है वो ज्यादा सही है। अब लेकिन यहाँ पर एक बात और ध्यान रखना कि ये प्राइस सेगमेंट ऐसा है पंद्रह से पच्चीस हजार रुपए का, जहां पर पंद्रह से बीस हजार रुपए भी लगा लो कि आप एक हजार, डेढ़ हजार, दो हजार इतना रेंज अगर बढ़ जाते हो ना तो आपको एक कंप्लीट अलग सेगमेंट देख सकता है फोन का। तो ये बात भी आपको ध्यान में रखनी होगी। तो अब बात कर लेते हैं इनके प्राइसेस की। यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है Redmi Note 10 चार चौंसठ वाला बारह हजार रुपए का, छह एक सौ अट्ठाईस वाला चौदह हजार रुपए का। तो अगर मैं इन दोनों की भी बात करूँ ना तो ये भी अपने प्राइस में काफी अच्छा वैल्यू दे रहे हैं आपको। मैं सजेस्ट करूंगा आपको चार चौंसठ के लिए मत जाना, छह एक सौ अट्ठाईस के लिए जाना। छह चौंसठ भी होता ना तो भी एक बार को बहुत सारे लोगों के लिए पोटेंशियल मार्केट था ये, लेकिन पता नहीं क्यों छः के साथ सीधा एक सौ अट्ठाईस कर दिया। यहाँ पर थोड़ा सा पैसा बचा के छः चौंसठ भी कर सकते थे, हालांकि ठीक है। तो आप ये चौदह हज़ार वाला भी कंसिडर कर सकते हो, ये आपको ज़्यादा अच्छा वैल्यू देगा इन कंपैरिजन टू 464। लेकिन अगर आप बिल्कुल ही बजट में हो तो, तो भाई ऑप्शन ही नहीं है, आप ये भी कंसिडर। लेकिन अगर आप बिल्कुल ही बजट में हो तो, तो भाई चार चौंसठ भी कोई बुरा ऑप्शन नहीं है। यहाँ पर जो Redmi Note 10 Pro है उसमें आपको तीन वेरिएंट देखने को मिलते हैं। छह चौंसठ आपको मिलेगा सोलह हज़ार का, छह एक सौ अट्ठाईस आपको मिलेगा सत्रह हज़ार का और आठ एक सौ अट्ठाईस आपको मिलेगा उन्नीस हज़ार रुपए का। वहीं पर अगर मैं Pro Max की बात करूं तो छह चौंसठ आपको मिलेगा उन्नीस हजार रुपए का, छह एक सौ अट्ठाईस आपको मिलेगा बीस हजार रुपए का और आठ एक सौ अट्ठाईस जीबी आपको मिलेगा करीब बाईस हजार रुपए का।
तो मेरे हिसाब से आठ जी बी वाला वेरिएंट बिल्कुल ना प्रो ना Pro Max, इन दोनों में ही किसी भी काम का नहीं है। यहाँ पर आप छः जी बी पर ही स्टिक रहो। उसके बाद आपको देखना है कि आप चौंसठ या एक सौ अट्ठाईस आपके लिए कौन सी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे लोग हैं जो बिल्कुल फोटोज़ वगैरह नहीं लेते, बिल्कुल कैमरा का इस्तेमाल नहीं करते, वो लोग चौंसठ के लिए जा सकते हैं, लेकिन मैं प्रीफर नहीं करूंगा, मैं मतलब सजेस्ट नहीं करूंगा। मुझसे सजेशन मांगोगे ना, मैं कहूंगा कि एक सौ अट्ठाईस के लिए ही जाना, क्योंकि पहले मैं खुशी खुशी सजेस्ट कर देता क्योंकि गूगल फोटोज हमारी फ्री थी, लेकिन अभी एक जून से गूगल फोटोज फ्री नहीं रहने वाला, तो इसी वजह से मैं मिनिमम आपके फोन में एक सौ अट्ठाईस जीबी की स्टोरेज होनी चाहिए। अब ये जितने भी प्राइसेज हैं इसमें आपको आई सी आई सी आई का पंद्रह सौ रुपए का डिस्काउंट भी देखने को मिल जाएगा, तो अगर आपके पास कार्ड है तो आप बहुत ही अच्छी डील ले सकते हो। अब मैं बात करता हूं अपने व्यूवर से कि भाई आप मुझे बताओ कि मुझे कौन सा फोन लेना चाहिए आपके लिए, आप किस फोन का रिव्यू देखना चाहते हो। क्योंकि मैं अगर पर्सनली आप मुझसे पूछो तो मैं यहाँ पर लेना चाहूंगा छह जीबी एक सौ अट्ठाईस Redmi Note ten Pro, not Pro Max only, जो रेगुलर प्रो है वो, क्योंकि वही एक सौ अट्ठाईस और इसमें मुझे बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है कैमरा में, और स्क्रीन साइज और बाकी सब कुछ बिल्कुल सेम है, तो इसी वजह से छः एक सौ अट्ठाईस वाला परफेक्ट डिवाइस है आपके लिए भी, और मुझे लगता है इन जनरल बहुत सारे लोगों के लिए परफेक्ट डिवाइस होने वाला है। तो मैं सोच रहा हूँ इस वाले वर्जन को बाई करने का और इसको अलग अलग चीज़ों में अलग अलग तरह से टेस्ट करेंगे, जैसा कि मैंने पोको को टेस्ट किया था। तो बताओ मेरे भाई लोग कि आपको क्या लगता है कौन सा लेना चाहिए, आप जो लोग बोल दोगे मैं वही ले लूंगा और उसको ही रिव्यू करूंगा। तो बस मुझे उम्मीद है आपको सारी बातें समझ में आ गई होंगी, मेरा ओपिनियन अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि हम इसी तरह की ज्ञान भरी बातें आपसे करते रहते हैं। मैं मिलता हूं अगली वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।